Hello my dear student, my name is Santosh Kumar Dangi और आज मैं आपके लिए क्लास टेंथ की जो बुक है फर्स्ट फ्लाइट, उसका फर्स्ट जो लेसन है A Letter to God, एक ईश्वर को पत्र, वो उसका हम Question/Answer आपके लिए लेकर आए हैं जो कि फर्स्ट फ्लाइट बुक है क्लास टेंथ। तो आइए देखते हैं, हम इनके Question/Answer की प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है what did Lencho hope for. Lencho किस बात की आशा कर रहा था? भाई लेंचो को किस बात का विश्वास और आशा थी? तो आंसर हम पढ़ेंगे, Lencho hoped for water in the form of rain for his crop. Answer एक बार फिर पढ़ेंगे, Lencho hoped for water in the form of rain for his crop, यानी कि लेंचो अपनी फसल के लिए वर्षा के रूप में पानी की आशा कर रहा था। किसकी आशा कर रहा था? वह पानी की आशा कर रहा था। और माय डियर स्टूडेंट, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आने वाली त्रैमासिक, अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षा के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हम ला रहे हैं। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? Why did Lencho say the raindrops were like new coins? Answer बनेगा आपका। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लेंचो ने क्यों कहा कि वर्षा की बूंदें नए सिक्कों की तरह है? रेनड्रॉप्स जो है वो किसके समान है? न्यू कॉइन्स के समान है, नए सिक्कों के समान है। तो आंसर बन रहा है आपका, he said this because his crop really needed rain for being a good harvest, so when it rained he saw it in the form of new coins. He said, उसने कहा, this because the crop really needed rain for, for being a good harvest. उसने कहा क्योंकि एक अच्छी फसल के लिए उसे सचमुच वर्षा की आवश्यकता है। उसे किस बात की आवश्यकता है? वर्षा की आवश्यकता है। सो इसलिए व्हेन इट रेन्ड, यदि वर्षा होती है तो he saw it in the form of new coins, तो वह उसकी फसल में एक नए सिक्कों के रूप में देखेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। अगला क्वेश्चन है how did the rain change, what happened to Lencho field. वर्षा कैसे बदली, लेंचो के खेतों को क्या हुआ था, है ना। तो आंसर जानेंगे हम। आंसर है the rain changed into a hail storm. भाई वर्षा किसमें बदल गई? वर्षा जो थी वह ओलावृष्टि में बदल गई। Hail hails fell on the house, उसके घर के आसपास ओले गिरे। द गार्डन बगीचे में, द हिल साइड और पहाड़ी के आसपास, एंड द कॉर्नफील्ड और उसके मकई के खेत में। They destroyed Lencho fields completely, और उसने लेंचो के सारे खेत की जो फसल थी उसको नष्ट कर दिया था, पूर्ण रूप से नष्ट कर दिया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, what were Lencho feelings when the rain stopped. Answer question, question क्रमांक फोर, आंसर जानेंगे हम। क्वेश्चन पहले क्या कह रहे हैं, क्वेश्चन समझेंगे। लेंचो पूरी तरह से Question क्रमांक फोर, जब वर्षा रुकी, रुक गई तब लेंचो की भावनाएँ क्या थी? ठीक है, आंसर जानेंगे हम। Lencho felt completely broken. Lencho पूरी तरह से टूटा हुआ महसूस कर रहा था। The hail had left nothing. ओल, ओले जो गिरे थे उनमें उन्होंने कुछ भी नहीं छोड़ा था कि जिससे वह उसके बाद अपना पालन पोषण कर ले। He felt that they will have no corn that year. उसे लगा कि उस वर्ष उनको मक्का की फसल नहीं मिलेगी। उसे लगा कि अब उनकी फसल पूर्णतः रूप से सारी नष्ट या समाप्त हो चुकी है। क्वेश्चन क्रमांक फाइव जानेंगे हम। क्वेश्चन क्रमांक फाइव आपसे क्या कहता है? हूँ और who or what did Lencho have faith in, what did he do? Lencho किस पर या किस पर विश्वास रखता था, उसने क्या किया? मैं लेंचो किस बात के ऊपर विश्वास कर रहा था या किसके ऊपर उसने विश्वास किया? तो आंसर जानेंगे हम। आंसर क्या कह रहा है आपका? आंसर कह रहा है कि Lencho had faith, Lencho had faith in God. Lencho किस में विश्वास कर रहा था? लेंचो ईश्वर में विश्वास कर रहा था। He felt, उसने महसूस किया, उसने सोचा कि that God's eyes saw everything. उसने किस बात के ऊपर विश्वास किया और उसने सोचा कि उसे लगा कि ईश्वर की आंखें सब कुछ देखती है। भाई ईश्वर की आंखें कभी बंद नहीं होती है, सत्य और असत्य का वह सर्वे करती है। So he wrote a letter to God, इसलिए उसने ईश्वर को एक पत्र लिखा। अगला क्वेश्चन जानेंगे, क्वेश्चन क्रमांक six, who read the letter? Important question है। The postman and the postmaster, sorry, who read the letter? भाई पत्र किसको लिखा है ना, वह पत्र किसने पढ़ा, sorry who read the letter, वो पत्र किसने पढ़ा? तो आंसर जानेंगे हम। The postman and the postmaster read Lencho's letter. किसने पढ़ा था वह पत्र? लेसन में लेंचो का पत्र पोस्टमैन और पोस्टमास्टर ने पढ़ा था। किसने पढ़ा था? पोस्टमैन और पोस्टमास्टर ने। अगला क्वेश्चन जानेंगे, क्वेश्चन क्रमांक seven, what did the postmaster do then? अब उसके बाद में फिर पोस्टमास्टर ने क्या किया? तो आंसर जानेंगे, the postmaster help by sending money on the behalf of God. यानी कि पोस्टमास्टर ने ईश्वर की ओर से पैसे भेजकर लेंचो की सहायता की। Lencho had written a letter to God to help him with money. Lencho ने ईश्वर को धन द्वारा उसकी सहायता करने के लिए एक पत्र लिखा था। The postmaster did not want to seek Lencho had faith in God. Postmaster Lencho की ईश्वर के प्रति आस्था को हिलाना नहीं चाहता था। सो, इसलिए he collected money and send send in it to Lencho. इसलिए अतः वह उसने एकत्रित धन किया और लेंचो को भेजा। अगला क्वेश्चन जानेंगे, What made him angry? What made him angry? उसे किस बात ने क्रोधित किया? किसको? लेंचो को। आंसर जानेंगे, Lencho had requested to send him hundred pesos, यानी कि लेंचो ने ईश्वर से सौ पैसों की मांग की थी, ठीक है, बट किंतु God sent him only seventy pesos, क्योंकि पोस्टमैन और पोस्टमास्टर के पास मात्र सेवेंटी पेसोस ही कलेक्ट हुए थे, इसलिए जितना कलेक्ट हुआ था उन्होंने लेंचो की सहायता के लिए भेज दिया। But God sent him only seventy pesos, किंतु गॉड ने यानी कि ईश्वर ने मात्र उसके लिए कितने पैसे भेजे, यानी कि सत्तर पैसे ही भेजे। This was not good on God's part, इसलिए वह इसलिए वह ईश्वर की ओर से ठीक नहीं था। उसे ऐसा लगा था कि भाई उसने ईश्वर ईश्वर ने उसकी पूर्ण रूप से सहायता नहीं की। This made him angry, वह इस बात से उसे क्रोधित कर दिया, इस बात ने उसे क्रोधित कर दिया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की सीरीज आप हमारे इस चैनल पर देख सकते हैं और त्रैमासिक परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से किस प्रकार का क्वेश्चन आएगा, किस प्रकार का प्रश्न पत्र आएगा, वो सारा हम आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। बट my dear student, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप यूट्यूब पर Santosh Dangi English के नाम से भी चैनल सर्च कर सकते हैं। Thank you so much, take care of you.